नमस्कार दोस्तों, target high में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट से एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। ऑल इंडिया लेवल का दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। पोस्ट दोस्तों इसमें PARAMEDICAL STAFF और नर्सिंग स्टाफ, साथ में अदर कई पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इसमें आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इसमें पता चलेगा आपको कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और कौन से एलिजिबल हैं कौन से नहीं, तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। ऐसी जानकारी आपको हर दिन मिलती रहेगी। साथ में आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और आप हमारे Telegram channel और Whatsapp Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से आपको भर्ती विज्ञापन की दोस्तों नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाती है, तो उसको ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम और Whatsapp Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में जितने भी भर्ती विज्ञापन की जानकारी आपको दी जाती है हमारे द्वारा, तो सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको Telegram channel में मिल जाएगा, तो अभी ज्वाइन कर लें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। सबसे पहले दोस्तों इसमें देख लेते हैं भर्ती विज्ञापन कहाँ से पब्लिश किया गया है। तो देख सकते हैं government of India, ministry of defence. तो डिफेंस डिपार्टमेंट से दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। देख सकते हैं ex serviceman contribute health scheme station of headquarter Bhopal. तो दोस्तों भोपाल से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल का ये भर्ती विज्ञापन रहने वाला है। और इसमें हम डायरेक्टली पोस्ट की बात कर लेते हैं। तो पहला जो पोस्ट है वो officer in charge, officer in charge के लिए है और ग्रेजुएट आपसे क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो एक पोस्ट शामिल है। सैलरी दोस्तों आपको पचहत्तर हज़ार रुपये फिक्स पर मंथ बेसिस पे दी जाएगी। मेडिकल ऑफिसर के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, जिसमें आपसे क्वालिफिकेशन में एम बी बी एस आपके पास कंप्लीट होना चाहिए और नंबर ऑफ पोस्ट इसमें तीन शामिल है। एम बी बी एस वाले कैंडिडेट के लिए पचहत्तर हज़ार रुपये ही फिक्स आपकी सैलरी रहेगी। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें दोस्तों तो pharmacist के लिए है। आपके पास बी फार्मेसी कंप्लीट होना चाहिए, बी फार्मा का डिग्री आपके पास कंप्लीट होना चाहिए। नंबर ऑफ पोस्ट दो शामिल है। अट्ठाईस हज़ार रुपये फिक्स आपकी सैलरी रहेगी। पर मंथ बेसिस पे आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। नेक्स्ट बात करें दोस्तों Lab Assistant के लिए है। आपके पास क्वालिफिकेशन में डी एम एल टी कंप्लीट होना चाहिए या फिर आपके पास क्लास फर्स्ट लेबोरेटरी टेक का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए और नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। अट्ठाईस हज़ार रुपये ही आपको सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं, डेंटल हाइजीन के लिए है। डिप्लोमा होल्डर इसमें आप आवेदन कर पाएंगे। डिप्लोमा आपका डेंटल हाइजीन में होना चाहिए और एक ही पोस्ट है, सेम सैलरी रहेगी, अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये आपकी सैलरी रहेगी। nursing assistant के लिए बात करें दोस्तों तो G N M diploma complete होना चाहिए, क्लास फर्स्ट कोर्स आपका कंप्लीट होना चाहिए आर्म फोर्सेस से और नंबर ऑफ पोस्ट दो शामिल है। अट्ठाईस हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी।
डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल कर लिया गया है। ग्रेजुएट कंप्लीट होना चाहिए आपके पास, सेम फील्ड में आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। एक ही पोस्ट है, सोलह हज़ार आठ सौ रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। क्लर्क के लिए बात करें तो इसमें आपसे ग्रेजुएट मांगा जा रहा है, किसी भी सब्जेक्ट में आपके पास क्लर्क का सॉरी ये ग्रेजुएशन होना चाहिए। और नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है, सोलह हज़ार आठ सौ रुपये सैलरी होनी चाहिए होगी आपकी इसमें। और ड्राइवर के लिए दोस्तों पोस्ट शामिल किया गया है और आपके पास आठवीं पास होना चाहिए, एट क्लास वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और आपके पास सिविल ड्राइविंग लाइसेंस का ये आपका ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। एक ही पोस्ट इसमें शामिल किया गया है। फीमेल अटेंडेंट के लिए भी पोस्ट इसमें शामिल किया गया है, एक ही पोस्ट है, सोलह हज़ार रुपये ही सैलरी रहेगी। प्यून के लिए दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, आठवीं पास वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। एक पोस्ट रहने वाला है इसमें। और सफाई वाला के लिए भी इसमें पोस्ट है, सोलह हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है और कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो for terms and condition application form में आपको बताया गया है, काइंडली सी वेबसाइट, ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म और ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा, या फिर आप Telegram channel से भी इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। Telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हम बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो इसमें आपको बताया गया for additional detail please contact headquarter. इसके ऑफिशियल जो हेडक्वार्टर है भोपाल में, वहाँ भी आप संपर्क कर सकते हैं। ये टेलीफोन नंबर है, इनसे आप अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है फॉर्म फिलअप करते समय तो आप बात कर सकते हैं। Also approach concerned E C H S polyclinic for detail, preference will be given to the ex serviceman. तो एक्स सर्विसमैन को इसमें प्रेफरेंस मिलने वाला है। इसमें हम बात करेंगे क्या अदर कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। Last date for receipt application for format given our website. तो application as per request format also along with self attested copy of in support of educational qualification and work experience will be submit. तो आपको इसके ऑफिशियल एड्रेस पे भोपाल में आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म जमा करना होगा। 28 जनवरी इसका लास्ट डेट है, आपको 28 जनवरी से पहले वहाँ पे सबमिट करना होगा। और इसके बाद अगर आप जमा करेंगे तो ये एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, आपको इसके लिए बताया गया एनी एप्लीकेशन रिसीव्ड आफ्टर, तो दोपहर 12 बजे के बाद अगर आप वहाँ पे जमा करेंगे तो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, आपको 12 से पहले ही वहाँ पे जमा करना होगा 28 जनवरी को। Interview date timing and venue में कैंडिडेट मस्ट रीच, तो आपको हेडक्वार्टर में आपका ये इंटरव्यू होगा और सुबह आठ से आठ बज के तीस, साढ़े आठ बजे दोस्तों आपका ये वहाँ पे रिपोर्टिंग करना होगा। और 5 फरवरी को आपका इंटरव्यू होने वाला है।
Interview to be held between nine thirty से आपका स्टार्ट हो जाएगा और दो बजे तक आपका इंटरव्यू होगा। Candidate must bring all the original certificate, marksheet, degree, tenth matric, tenth plus two, graduation and post graduation, diploma course, ये सारे डॉक्यूमेंट तो आपको लेके जाना है जिस बेस पे आप अप्लाई करोगे। साथ में आपको दोस्तों वर्क एक्सपीरियंस भी लेके जाना होगा, discharge book, PPO and receipt record for ex serviceman only. तो जो भी कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन है उनको ये सारे डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा और जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं वो अपने जितने एजुकेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट है वो सारे आपको लेके जाना होगा। साथ में एप्लीकेशन फॉर्मेट भी लेके जाना होगा और ये डॉक्यूमेंट जितने मैं आपको बताया हूँ सारे लेके जाना होगा। And two passport size photo colour आपको फोटोग्राफ भी लेके जाना होगा, दो passport size photo copy sorry photo at the time of interview. आपको दोस्तों अपने इंटरव्यू में एप्लीकेशन फॉर्म, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन, आपके पास यदि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप उसको भी लेके जा सकते हैं। और अप्लाई करने के बाद इसमें आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे उन्हीं को केवल इसमें बुलाया जाएगा। Only eligible candidate will be eliminated by SMS। तो आपको दोस्तों इन्फॉर्म किया जाएगा इनके द्वारा, एसएमएस के द्वारा। तो केवल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही ये बुलाएंगे अपने इंटरव्यू या रिटन एग्ज़ाम के लिए। तो अगर दोस्तों आप एलिजिबल हैं, आपके पास ये क्वालिफिकेशन है इन पोस्ट के लिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको एक साल के लिए इसमें पोस्टिंग दी जाएगी। इसके लिए इसमें आपको बता दिया गया है E C H polyclinic Bhopal for period of one year, आपको एक साल के लिए इसमें पोस्टिंग दी जा रही है। और दोस्तों इसको रिन्यूअल भी किया जा सकता है, इसके लिए भी आपको बताया गया है renewal for additional period of one year, एक साल के लिए इसको और रिन्यूअल किया जा सकता है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर इसमें अप्लाई करें। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली है और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। आपको इसमें डिफेंस डिपार्टमेंट में ही पोस्टिंग दी जाएगी भोपाल में। तो दोस्तों नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्मेट आपको हमारे Telegram channel पे मिल जाएगा। Telegram channel को अभी ज्वाइन कर लें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, वहाँ से आप इसको इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। ये सारी जानकारी आपको बताई गई इसमें और इसमें हिंदी भी में आपको जानकारी दी गई है। अगर आपको पढ़ने में दिक्कत आ रही है तो आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये जानकारी दी गई है, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा, आप वहाँ से ईजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। जानकारी अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम हर दिन ऐसी जानकारी शेयर करते रहते हैं, आपको सबसे पहले जानकारी मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.